आप शॉर्ट हैं, आप शॉर्ट हैं, शॉर्ट का मतलब है एफ माइनस है। आपने एक तो काम किया, आप सेटल कैश माइनस थे, कैश में सेटल कर लिया, कैश में सेटल कर लिया मतलब या तो प्रॉफिट आया या लॉस आया, आपने उसे देके भुगतान किया और खत्म हो गया। आप शॉर्ट हैं, इसका मतलब ये है आपने माल बेच रखा है। किसको बेच रखा है? बॉन्ड को बेच रखा है, आपने बॉन्ड को बेच रखा है। अभी हमने जो किया उसमें क्या किया कि आपका जो I think तिरानवे पचास था और वो अगर चौरानवे पचास पे माइनस किया था, तिरानवे पचास हुआ तो प्रॉफिट आया, प्रॉफिट लिया, बात खत्म। या आपका छियानवे हो गया तो लॉस आया, लॉस दिया, बात खत्म। <clears throat> उससे तो कहा कैश सेटलमेंट। अगर आप शॉर्ट हैं, एफ माइनस हैं, किसमें? बॉन्ड में, और आपको डिलीवरी देनी पड़ जाए बेटा, आपको delivery that means actual delivery देनी पड़ जाए, मतलब बॉन्ड को देना पड़ जाए। डिलीवरी का मतलब है बॉन्ड को देना। अगर आपको बॉन्ड को देना पड़े तो जो बायर है उसको देना पड़ेगा। अब आप शॉर्ट हैं, आपके पास बॉन्ड तो है नहीं, तो इसका मतलब है सेटलमेंट अगर कैश में है तो कैश में देकर आपने निपटारा कर दिया, प्रॉफिट लॉस जो आया उसका निपटारा कर दिया। अगर आपको डिलीवरी देनी पड़ी उस बॉन्ड की, अब वो तो है नहीं आपके पास, तो कैसे देंगे आप? देंगे कैसे? अब देना पड़ा तो देना पड़ेगा कि मुझे देना है उसको डिलीवरी को, तो मेरे पास है नहीं, तो मैं क्या करूंगा, मार्केट से खरीद कर उसको दूंगा। यही तो करूंगा ना, और तो कोई उपाय भी नहीं है। मार्केट से खरीद कर उसको दूंगा। सोच सुनिए मेरी बात को क्या कह रहा हूं, अगर आप शॉर्ट हैं, शॉर्ट हैं, कैश में सेटल हुआ तो प्रॉफिट आया, लॉस आया, सेटलमेंट ना देना पड़ा ना कुछ और। अगर मैं शॉर्ट हूं और मुझे डिलीवरी छोड़नी है, मतलब डिलीवरी देनी है, फिजिकल सेटलमेंट करना है, अगर सेटलमेंट करना पड़ा तो मैं दूंगा कैसे? एक ही उपाय है कि मैं बाजार से खरीदूं और उसको क्या दे दूं, दे दूं बाजार से खरीद कर, तो उसको दूंगा तो वहां से कुछ पैसे आएंगे, बाजार से खरीदूंगा तो मेरा कुछ खर्चा आएगा, कॉस्ट ऑफ परचेज कह लो। अब बाजार में तो बहुत सारे बॉन्ड चलते हैं, बाजार में तो बहुत सारे बॉन्ड चलते हैं, मैं कौन सा खरीद के दूंगा? तो मेरे लिए दिक्कत की बात आ जाती है। जो हम अगले वाला पार्ट करने वाले हैं, मैं उसके कुछ टर्म्स दिखाऊंगा आपको, अभी देखे नहीं हमने टर्म्स, समझने का प्रयास करें कि अगर मुझे डिलीवरी देनी है तो मुझे डिलीवरी देनी है तो मतलब बाजार से खरीद के देनी पड़ेगी, तो जब मैं उसको बेचूंगा तो कुछ पैसे आएंगे, खरीदूंगा तो खर्चा आएगा। दो बातें मैंने की, कॉस्ट कह लो, कॉस्ट ऑफ परचेज, तो ये मेरे पास पैसे आएंगे, कॉस्ट आएंगे, वो भी दिक्कत नहीं है। कौन सा बॉन्ड खरीदूं सर, कौन सा बॉन्ड खरीदें? बॉन्ड बहुत सारे हैं जिसका मैच्योरिटीज अलग है, कूपन रेट्स अलग हैं, कौन सा खरीद के देना है? जो सबसे सस्ता हो वो सर खरीद के दे दो। सस्ते की परिभाषा क्या है वही हमें यहाँ सीखनी है बेसिकली, सस्ते की परिभाषा। बात समझ में आ गई है कि डिलीवरी देनी होगी तो क्या करेंगे। इससे पहले कि मैं आगे जाऊं मैं आपको कुछ डेटा दिखाऊंगा, आप कुछ मत देखना, सिर्फ डेटा को देखना और बोलना नहीं कुछ मैं जो बोल रहा हूं, सब कुछ हमारे पास लिखा हुआ है।
मेरे पास बाजार में ये तीन बॉन्ड चल रहे हैं, तीन बॉन्ड, उनका प्राइस चल रहा है पहले का निन्यानवे पचास, एक सौ तैंतालीस पचास, एक सौ उन्नीस रुपये पचहत्तर पैसे, तीन बॉन्ड बाजार में चल रहे हैं। इन तीनों में से मुझे कोई भी बॉन्ड उसको खरीद के देना है। आपको लग रहा होगा सर सस्ते से सस्ता बॉन्ड दिखाई जो दे रहा है ना वो तो ये है निन्यानवे पचास, क्योंकि ये सबसे कम रेट पे आ रहा है। ऐसा नहीं होगा। इनकी प्राइसिंग में इतना फर्क क्यों है आप मुझे बताएँ, क्योंकि कहीं ना कहीं क्या रोल प्ले कर रहा होगा, <clears throat> इनकी मैच्योरिटी वैल्यू और कूपन रेट्स डिफरेंट होंगे, इनकी मैच्योरिटी वैल्यू और कूपन रेट्स डिफरेंट होंगे। जिस रेट पे मैं सेटलमेंट होना है वो तिरानवे पचास पच्चीस दिया है मुझे, तिरानवे पच्चीस सेटलमेंट प्राइस फ्यूचर का। इसका मतलब है बेचना है मुझे, बेचा हुआ है मैंने, इस रेट पे सेटलमेंट होना है। इन तीनों में से मुझे कोई सा बॉन्ड खरीद के देना है, कौन सा दूँगा। इसके लिए हमारे पास एक फैक्टर यूज है। अब, अब सुने, अब आपके पास क्या है, क्योंकि तीनों बॉन्ड्स की मैच्योरिटी और कूपन रेट डिफरेंट है, to make them look comparable, to make them look comparable एक कन्वर्जन फैक्टर का प्रयोग किया जाता है। ये क्या करता है, अ, जिन जो bonds with different coupon rates होते हैं, डिफरेंट मैच्योरिटीज होती हैं, उनको कंपेरेबल बना देता है, उनको कंपेरेबल बना देता है। मैं इसको आगे जाके डिफरेंट लैंग्वेज में भी समझा दूँगा। इसको क्या निकाला जा सकता है, निकाला आप ये समझ लें आपके लेवल पे हम नहीं निकाल रहे हैं, पर प्रैक्टिकली, अ, चाहे इसको वर्ल्ड के मार्केट से बात करूँ, चाहे इन, जैसे भी करूँ, इस, इसको निकाला जा सकता है। कुछ बेंचमार्क रेट के साथ कंपेयर करके निकाला जाता है, फैक्टर कैसे निकलता है। आपको हमेशा ये देगा, मतलब NSE publishes this kind of a data, so you do not have to worry on that front. आपको दिया हुआ आएगा conversion factor, which helps in basically comparing the bonds with the different coupons and the maturities. जब आप, अ, इन दोनों को कन्वर्जन फैक्टर और इस प्राइस को मल्टीप्लाई करते हैं बेटा, कन्वर्जन फैक्टर और इस प्राइस को मल्टीप्लाई करते हैं, ये आता है कि आपको कितना कैश आएगा, cash to be received by the party which is short. तो आपने जो शॉर्ट किया जब पैसे आने हैं आपको, क्योंकि आप बेचेंगे, बेचेंगे तो मतलब बेचने का प्राइस ये नहीं होगा 93.25, वो होगा कन्वर्जन फैक्टर इनटू 93.25। ये मुझे बताता है कि कितना मेरे पास कैश आएगा, अमाउंट आएगा। और खरीदने का भाव मेरा क्या होगा बाजार का, इनमें से कोई मेरा खरीदने का भाव होगा, इनमें से कोई मेरा खरीदने का भाव होगा। इसको कराने से पहले हम टर्म्स को पढ़ेंगे, उसके बाद हम आगे आएँगे। डेटा दिमाग में बिठा लेना कि इसका मतलब है तीनों में से कोई खरीदना है, बिल्कुल ठीक है, निन्यानवे पचास सस्ता नहीं है because of all three bonds are not comparable. These are the bunch of the bonds, this is a basket of a bond that suppose I have to select any bonds.
मैं वैसा बॉन्ड सेलेक्ट करना चाहूँगा जो मेरी कॉस्ट को रिड्यूस कर दे, जो मेरे लॉस को रिड्यूस कर दे इनफैक्ट, और मेरे प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर दे। हो सकता है जो रेट मैंने सेल किया और जो परचेज किया उसमें प्रॉफिट भी आ सकता है। मैंने सेल किया और परचेज किया, बाजार से परचेज करूँगा ना, ये परचेज के प्राइजेस हैं मेरे पास, तो बाजार से परचेज करूँगा, जो कोटेड प्राइजेस हैं बाजार से परचेज करूँगा तो मेरी कॉस्ट ऑफ परचेज आएगी। सेल क्या आएगा, कन्वर्जन फैक्टर इनटू दिस। तो हो सकता है मुझे इसमें प्रॉफिट भी हो जाए, हो सकता है मुझे इसमें लॉस भी हो जाए। मुझे डिलीवरी तो देनी है, तो मैं कौन सा बॉन्ड सेलेक्ट करूँगा जिसमें मेरा प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो जाए और लॉस क्या हो जाए, मिनिमाइज हो जाए। हम इस डेटा में आएँगे वापस से, पहले एक बार क्या हम थियरी पढ़ें थोड़ी सी। यस, मैं थियरी पढ़वा देता हूँ आपको। देखें कन्वर्जन फैक्टर बेटा क्या होता है। Conversion factor, all the deliverable bonds have different maturities and coupon rates. तो उनके कूपन रेट्स और मैच्योरिटीज डिफरेंट होती है। टू मेक देम कंपेरेबल, उनको कंपेरेबल बनाने के लिए, to make them comparable, introduction of the conversion factor was introduced आया। Conversion factor for each deliverable bond is being published by NSE, तो हमें चिंता करने की जरूरत है नहीं। Conversion factor into future price, इसे आप फ्यूचर प्राइस बोल सकते हैं, फ्यूचर सेटलमेंट प्राइस बोल सकते हैं, जो नीचे था आपके पास। Actual delivery price for deliverable bond, तो ये आपके पास कैश इनफ्लो की तरह काम करेगा। क्या करेगा, कैश इनफ्लो की तरह। मैं इसको ऐसा भी लिख सकता था, this is nothing but cash to be received by party with short position. आप लिख लीजिए cash, cash received by party with short position. इसका मतलब हो गया सर, अगर मैं कन्वर्जन फैक्टर को मल्टीप्लाई करूँ, अगर मैं कन्वर्जन फैक्टर को मल्टीप्लाई करूँ फ्यूचर प्राइस या फ्यूचर सेटलमेंट प्राइस, वो मेरे को क्या देगा, कैश इनफ्लो। क्या दिया बेटा, कैश इनफ्लो मेरे पास आ गया। अब वो तो मैंने बेच दिया, लेकिन खरीदूँगा तब बेचूँगा ना, खरीदना पड़ेगा। कौन सा खरीदूं, जो सबसे सस्ता हो, जो सबसे चीप हो, चीपेस्ट, चीप हो। अब चीप की परिभाषा ये नहीं कि निन्यानवे पचास से चीपर देन एक सौ तैंतालीस, वो होगा खरीद कर बेचना और खरीदने का डिफरेंस, बेचने और खरीदने का डिफरेंस, या तो प्रॉफिट ज्यादा आ जाए या लॉस कम हो जाए, उसे कहेंगे Cheapest to Deliver. अगला टर्म देखें बेटा, Cheapest to Deliver. अगला टर्म देखें Cheapest to Deliver. The cheapest to deliver bond is that which that minimizes difference between quoted spot price of the bond, quoted spot price नीचे दिया था ना निन्यानवे पचास और वो, and the future settlement price adjusted by conversion factor. इसका मतलब क्या सर, इसका मतलब ये, ये कोटेड प्राइस इसका और इन दोनों का, और इन दोनों का डिफरेंस, इनको मल्टीप्लाई करके जो डिफरेंस आएगा वो सबसे सस्ता जो होगा, या उसमें जिसमें लॉस कम होगा या प्रॉफिट ज्यादा होगा वो चूज करेंगे। The CTD bo-, is the bond that minimizes difference between quoted spot price and the future settlement price. It is called CTD. इसे क्यों कहा जाता है चीपेस्ट? क्योंकि ये कॉस्ट को कम करता है, because it is the least expensive bond in the basket of deliverable bonds. जितने भी बॉन्ड्स हमारे पास अवेलेबल हैं उनमें से सबसे सस्ता बॉन्ड ये है। CTD bond is determined by difference between cost of acquiring. अब ये कॉस्ट ऑफ अक्वायरिंग क्या आ गया बेटा? कॉस्ट ऑफ परचेज, जो आपने कोटेड प्राइस खरीदा ना, cost of purchase bond for delivery and price received by delivering the acquired bond. तो बट ऑब्वियस है कि आपका खरीदने का परचेज प्राइस कितना और सेलिंग प्राइस कितना, डिफरेंस गिव्स आइदर प्रॉफिट और लॉस टू द सेलर। वो प्रॉफिट भी दे सकता है बेटा, लॉस भी दे सकता है सेलर। इंस्टीट्यूट ने दो फॉर्मूले दिए, मैंने दोनों लिख दिए, आप एक तरीके से कर लीजिएगा। चाहे सेल प्राइस अगर कॉस्ट से ज्यादा है तो प्रॉफिट होता है, सेल प्राइस कॉस्ट से कम है तो नुकसान होता है, ऐसा ही होता है ना। अब वो उल्टे पुल्टे कुछ भी कर लो, क्या फर्क पड़ता है। देखें profit of seller of the futures, अगर भाई साहब ये future settlement price into conversion factor minus quoted price ये लिखा मैंने और पॉजिटिव आया तो प्रॉफिट। मैं एक ही फॉर्मूला सीख रहा हूं, दूसरा सीखे मत या दूसरा सीख लेंगे, पहला मत, कुछ भी कर लें तो मेरे पास कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास क्या निकल के आया, kind of a sale price. ये मेरा परचेज प्राइस क्या निकल के आया बेटा, ये मेरा कॉस्ट ऑफ परचेज आया, तो ये प्लस आया तो प्रॉफिट, माइनस आया तो लॉस। अगर मेरे पास कॉस्ट ज्यादा हो तो मैं क्या करूंगा, लॉस ऑफ द सेलर। तो इंस्टेड ऑफ शोइंग, अगर ऊपर दिखाता तो प्लस में प्रॉफिट माइनस में लॉस। अगर आपका खर्चा ज्यादा और इनफ्लो कम, सेल प्राइस कम, मतलब परचेज, अ, सौ रुपए का और सेल किया अट्ठानवे का, तो दो आए ना। अगर आप ऐसे दिखाओ cost minus the sale price, पहले ये लिखा आपने quoted price minus the future settlement price into conversion factor, तो अगर ये प्लस आ गया तो इसमें लॉस आ जाएगा। ऊपर वाले फॉर्मूले में लिखता और अगर लॉस किया ना तो वो नेगेटिव दिखाता। मेरी बात को समझ रहे ना क्या कह रहा हूं, आप फॉर्मूले में मत घूमना, मैंने लिख तो दिए हैं, सीधी सी बात है भाई, कितने में खरीदा और कितने में बेचा, बस दैट्स इट। कितने में खरीदा और बेटा कितने में बेचा, उतना ही डिफरेंस है और कुछ भी नहीं है। तो मैं अपने पास हो सकता है दूसरे वाला फॉर्मूला यूज करूं, अगर दूसरे वाला यूज करूं और प्लस आ जाए तो वो खर्चा है, लॉस है, खर्चा है और वो लॉस है, वो सबसे कम आएगा, वो बॉन्ड चूज कर लेंगे, वो बॉन्ड। सर अगर आपने दूसरा फॉर्मूला यूज किया नेगेटिव में आ गया तो इसका मतलब ये वाला पार्ट ज्यादा है, ये वाला प्रॉफिट है, तो दैट्स ओके, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, CTD bond will be the one which either maximizes the profit और मिनिमाइजेस द लॉस, या तो प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर देगा या लॉस को मिनिमाइज कर देगा। अब मैं क्या एग्जांपल देख सकता हूं, उस एग्जांपल के साथ सारा कुछ क्लियर हो जाएगा बेटा। क्या एग्जांपल तेजस देख सकते हैं? यस, तो हम कहते हैं वो बॉन्ड वो होता है जो प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करेगा और लॉस को मिनिमाइज करेगा। डिलीवरी देनी है, वो इंपॉर्टेंट पार्ट था हमारे लिए। जो इंपॉर्टेंट पार्ट था वो है डिलीवरी छोड़नी है हमको, डिलीवरी देनी है तो खरीद के देनी पड़ेगी। खरीदने के लिए बाजार जाएँगे तो हमें पता है कि कॉस्ट ऑफ परचेज क्या आ रहा है, तो जो कॉस्ट ऑफ परचेज आएगा उसके हिसाब से खरीद लेंगे। और जो रिसीव करेंगे पार्टी, पैसा रिसीव करेगी, वो क्या करेगी, फ्यूचर सेटलमेंट प्राइस, कभी-कभी उसे कोटेड फ्यूचर प्राइस भी कह दिया जाता है, इनटू कन्वर्जन फैक्टर। करेंगे जरा, यस सर। बॉन्ड दिए हैं तीन तरह के, इनके प्राइजेस दिए हैं, कोटेड स्पॉट प्राइस मान लीजिए चाहे, और ये क्या आएगा सर, कन्वर्जन फैक्टर दिए हैं। Find the CTD bond if the party with short position, आपने बेचा हुआ है, हैज डिसाइडेड टू डिलीवर, आपको डिलीवरी देनी है, and trying to choose between the three bonds given above, तीनों में से एक बॉन्ड को चूज करना है तो, और ये आपका सेटलमेंट प्राइस है। तो मैं तेजी से निकाल लूँ जी, मैं इसको क्या करूँगा, इसको ना डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन बना दूँगा जी। डायग्रामेटिकल मतलब टेबल फॉर्मेट में बना देंगे। लिखें बेटा, बॉन्ड आपको दिए हैं, बॉन्ड बॉन्ड दिखाई दे रहा है, yes, quoted price, quoted price लिख देता हूँ, कन्वर्जन फैक्टर मेरा वन हो गया, ये टू हो गया, conversion factor, future settlement price, future settlement price बेटा, future settlement price into conversion factor, future settlement price into conversion factor. तो चौथा आ गया मेरे पास क्या, तीन इंटू दो, और पांचवा मैं आ, एक बार लिख लेते हैं फिर अपने आप बना लेंगे। प्रॉफिट लॉस का कौन सा फॉर्म लगाना है लास्ट में बना देंगे अपने पास, ठीक है ना। आइडिया लग जाएगा ना कि खर्चा ज़्यादा है या क्या है। एक दो तीन, ये लिख लो पहले बेटा, निन्यानवे पचास, एक सौ तिरालीस पचास, कन्वर्जन फैक्टर है one point zero three eight two, ninety three point two five, ninety three point two five, ninety three point two five, ये मल्टीप्लाई कर देंगे बेटा। पहला आ रहा है नाइन्टी सिक्स पॉइंट एट वन बेटा, one forty one point six three, एक सौ सत्रह पॉइंट छः तीन। अब ज़रा ध्यान से देखिए बेटा क्या होगा, अब ज़रा ध्यान से देखिए, इतने में खरीदो ये बेचो, तो खर्चा ज़्यादा आ रहा है ना, तो लॉस ही दिखाई दे रहा है, तो मैं सिंपली वन माइनस फोर कर दूं, वन माइनस फोर बेटा ये ज़्यादा बेटर लगता है, Cheapest to deliver one minus four, तो खर्चा ज़्यादा है, कॉस्ट ऑफ परचेज आया निन्यानवे पचास जी, कॉस्ट ऑफ परचेज निन्यानवे पचास minus cash to be receive ninety six point eight one, two point six nine minus one point eight seven. कितने में खरीदा अगला एक सौ उन्नीस रुपये पचहत्तर पैसे और बेचा कितने में एक सौ सत्रह रुपये तिरसठ पैसे में। खर्चा बैठा दो पॉइंट एक दो। खर्चा तीनों में बैठ रहा है, सबसे कम खर्चा किसमें लग रहा है, बीच वाले में। खर्चा तीनों में बैठ रहा है, तीनों में एक्स्ट्रा ही खर्चा लग रहा है जो भी है, लेकिन सबसे कम किसमें लग रहा है, बीच वाले में। तो हम कहेंगे the cheapest to deliver bond is bond two, the cheapest to deliver bond is